गुड मॉर्निंग क्लास कल हमने हिंदी का पाठ ग्यारह शुरू किया था, जिसका नाम था केले के गुण। हमने इसमें पढ़े थे केले को संस्कृति में क्या क्या कहते हैं, केले हमारे लिए बहुत उपयोगी हैं, केले के पेड़ कैसे होते हैं, हमने यहाँ तक कल पढ़ा था, आज हम यहाँ से शुरू करेंगे। ओके स्टूडेंट्स, चलिए। केला बहुत अच्छा फल है, ये खाने में मीठा होता है, इसे काटने अथवा खाने के लिए चाकू की आवश्यकता नहीं होती। कहते हैं केला जो है वो एक बहुत अच्छा फल है, ये खाने में बहुत मीठा होता है, इसको काटने के लिए या खाने के लिए चाकू की ज़रूरत नहीं पड़ती। हाथ से छिलका छीलकर भीतर के गूंद को खाया जाता है। कह रहे हैं हाथ से इसका छिलका छीलकर जो इसके बीच का हिस्सा उसको क्या बोलते हैं, गूंदे, उसको खाया जाता है। केले के गूंदे एक विशेष प्रकार का गंध होता है। ये एक मतलब कि बहुत अच्छा इसके जो अंदर का होता है इसको क्या बोलते हैं हम, गंध, जो बड़ी अच्छी लगती है इसको। ये बहुत अच्छा होता है खाने में। केवल केले खाकर मनुष्य अपना पेट भर सकता है। कह रहा है केला जो है वो इतना हमारे लिए हैवी होता है, मतलब कि हम इसको केले खाकर ही इंसान जो अपना पेट जो है वो भर सकता है। केला खाने के बाद छोटी इलायची खाना लाभकारी होती है। छोटी इलायची मतलब जो ग्रीन वाली इलायची होती है वो खाना बहुत अच्छी होती है केला खाने के बाद। कच्चे केले का साग बनाया जाता है। जो कच्चे केले होते हैं हरे रंग के, उसका क्या बनाया जाता है, साग। इसे सुखाकर आटा भी बनाया जाता है। केले को सुखाकर उनका क्या बनाया जाता है, आटा। यह आटा जल्दी पचने वाला होता है, जो मतलब कि हम जो भी खाते हैं ये जल्दी ही पांचवा होता है। यह दवा के काम भी आता है, ये दवाई के काम भी आता है। पके केले का प्रयोग दस्त बंद करने के लिए भी आता है। दस्त मतलब जब लूज मोशन लगे होते हैं तब हमें जो पके हुए जो केले होते हैं तब भी ये बहुत काम आते हैं। केले की अनेक जातियां पाई जाती हैं। हल्के पीले, हरे लाल तथा पतले, मोटे और बहुत लंबे। अनेक प्रकार मतलब ये अलग अलग प्रकार के भी हमें केले जो हैं वो पाए जाते हैं। बंगाल के रामरंभा, अनुपान, मालभोग, मृत्यमान, चम चंपक, चीनी चंपा, कन्हाई बासी, का, कांठली आदि कई जाति के केले बहुत बढ़िया होते हैं। ये बंगाल की ये कुछ केलों के नाम हैं जो कि ये बहुत अच्छे होते हैं। इन केलों के बीज नहीं होते। इन केले ये जो इस प्रकार के जो केले होते हैं उसमें बीज, इनमें सीड्स नहीं होते। चेन्नई में रसखली जाति का केला सबसे उत्तम माना जाता है। चेन्नई में जो रसखली केला है वो बहुत ज़्यादा अच्छा माना जाता है। मुंबई में कई प्रकार के केले होते हैं। इनमें इनमें बसरई, मुखेली, तांबड़ी, रजेली, सोनकेली, बेसकेली, नरसिंही आदि प्रसिद्ध है। ये सब केले जो हैं ये कहाँ पर पाए जाते हैं, मुंबई में।
इनमें से तांबड़ी केला लाल होता है। जो तांबड़ी केला होता है वो किस कलर का होता है? लाल केला। म्यांमार ब्रह्मा में पीले और सोने के रंग वाले बहुत प्रकार के केले होते हैं। म्यांमार में पीले और सोने जो गोल्ड कलर का होता है, वहाँ गोल्ड का जो कलर होता है, उस रंग के जो केले हैं वहाँ पर बहुत बहुत मतलब कि प्रसिद्ध वहाँ पर बहुत ही मिलते हैं। सिंगापुर, माल, मलाया आदि द्वीपों में अस्सी प्रकार के केले पाए जाते हैं। सिंगापुर में और आ, क्या बोलते हैं, द्वीपों में कितने अस्सी प्रकार के जो केले हैं वो वहाँ पर मिलते हैं, जिनमें कई बहुत बड़े आकार के होते हैं और सुगंध वाले होते हैं, जो कि उसमें क्या होते हैं, बहुत बड़े मतलब साइज में बहुत बड़े होते हैं और सुगंध खुशबूदार होते हैं। जवा में एक विशेष प्रकार का केला है जिसकी लंबाई लगभग दो फुट होती है। जावा में मतलब कि एक केला जो कि बहुत बड़ा होता है, जिसकी लेंथ कितनी होती है, लगभग दो फुट का केला होता है। कुछ केले बीज वाले भी होते हैं और कुछ केले ऐसे हैं जिनके बीज होते हैं। केले के बीज चेचक रोग को रोकने और मिटाने में बड़ी लाभकारी होते हैं। मतलब कि केला, जो केले के बीज होते हैं वो कहीं जो एक बीमारी है चेचक रोग जो होता है उसको मिटाने में मदद करता है। पका हुआ केला भगवान की पूजा में बहुत काम आता है। जो पके हुए केले होते हैं वो भगवान की पूजा करने में बहुत काम आते हैं। पूर्णिमा के दिन सत्यनारायण भगवान की कथा होती है। पूर्णिमा के दिन सत्यनारायण जो विष्णु भगवान है उनकी कथा करते हैं और उसमें क्या आता है, उसमें सत्यनारायण भगवान को केले का भी भोग लगाया जाता है। और उस दिन सत्यनारायण जो विष्णु भगवान है उनको केला बहुत पसंद है और उनको उस दिन केले का भोग लगाया जाता है। ओके स्टूडेंट्स, आज हमने ये लेसन कंप्लीट कर दिया। कल हम इसके शब्द अर्थ और क्वेश्चन आंसर्स बुक वर्क हम कंप्लीट करेंगे। Okay students, thank you.